स्वागत है दोस्तों हमारे YouTube channel study tips पर। आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। दोस्तों आज हम जिस टॉपिक पर चर्चा करने के लिए आपके सामने उपस्थित हुए हैं उसका नाम है jain dharm. इससे पहले हमने बौद्ध धर्म और भी प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोतों, इंडस वैली सिविलाइजेशन और उत्तर वैदिक काल और ऋग वैदिक काल को बखूबी मतलब विस्तार से पढ़ा है दोस्तों। तो हम लोग jain dharm को भी विस्तार से पढ़ने वाले हैं। अगर आप बौद्ध धर्म और उससे पहले वाले वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप उसे देख लें। आज हम jain dharm से संबंधित सारे तथ्यों पर विस्तार से चर्चा करेंगे, जिससे कि आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो पीसीएस हो, एसएससी, आरआरबी या फिर किसी भी टेक्निकल या नॉन टेक्निकल एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, आप उसके प्रश्न को आसानी से हल कर पाएंगे। इस वीडियो को आप अंत तक देखें, जिससे आप jain dharm से संबंधित किसी भी प्रश्न को आसानी से हल कर पाएंगे। चलते हैं हम लोग अपने टॉपिक jain dharm की तरफ। तो दोस्तों जैन का मतलब होता है, संस्कृत के जिन शब्द से जैन की उत्पत्ति हुई है। संस्कृत के जिन शब्द से जैन की उत्पत्ति हुई है। और इस जिन का क्या मतलब होता है? इस जिन का मतलब होता है विजेता। इस जिन का मतलब होता है विजेता, यानी कि जितेंद्रिय। इंद्रियों पर, इंद्रियों पर विजय हासिल करने वाले को ही जैन कहा जाता है। इंद्रियों पर विजय हासिल करने वाले को ही जितेंद्रिय कहा जाता है। ठीक है, तो इससे जिन शब्द से उत्पत्ति हुई। jain dharm के जो महात्मा होते थे दोस्तों, उसको निर्ग्रंथ कहा जाता है। और इनके अधिष्ठाता यानी कि इनके पूज्य जो परम पूज्य होते थे उनको तीर्थंकर कहा गया। जो jain dharm के प्रथम तीर्थंकर हुए, हम लोग देखेंगे कि jain dharm में कितने तीर्थंकर हुए, 24 तीर्थंकर हुए। उनमें से 24वें तीर्थंकर को ही हम लोग इतने महत्वपूर्ण मानते हैं। महावीर स्वामी के बारे में हम लोग देखेंगे आज। जो प्रथम तीर्थंकर हुए दोस्तों, इनका नाम था ऋषभ देव, यानी कि इसे ही आदिनाथ कहा जाता है। तो आपसे ऋषभ देव कहा जाए या फिर आदिनाथ, तो आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। 22वें तीर्थंकर जिनका की नाम अरिष्ट नेमी था, और अरिष्ट नेमी का उल्लेख ऋग्वेद में देखने को मिला है। ऐसा, ऐसा कहा जाता है कि, और ऐसे ऐतिहासिक स्रोत हमारे पास हैं, ऐसे एविडेंस है हमारे सामने कि कहा गया है कि ये जो 22वें तीर्थंकर अरिष्ट नेमी हैं, ये हैं वासुदेव श्री कृष्ण के चचेरे भाई कहे जाते हैं। इनका मतलब है कि jain dharm और जो वासुदेव श्री कृष्ण का भी संबंध आपस में रहा होगा। ठीक है, तो ये हम लोगों ने देखा। फिर 23वें तीर्थंकर हुए jain dharm के पार्श्वनाथ, बहुत ही महत्वपूर्ण है, यहां से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, तो आपको ये भी ध्यान में रखना है। पार्श्वनाथ, ये आप देख रहे होंगे पार्श्वनाथ, और इसके ऊपर नाग का ये बना हुआ है, नाग ये फन काढ़े हुए यहां पर नाग दिख रहा है। इनका निर्वाण जो हुआ है दोस्तों इनका निर्वाण यानी कि इनकी मृत्यु पार्श्वनाथ की 100 वर्ष की आयु में, यहां आपको दिख रहा होगा सम्मेद पर्वत, सम्मेद पर्वत jain dharm धर्मियों के लिए, जैनियों के लिए, jain dharm को मानने वालों के लिए ये सम्मेद पर्वत बहुत ही महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल है, जो कि झारखंड के पारस, झारखंड के गिरिडीह, झारखंड के गिरिडीह जिले के एक पारसनाथ नाम का जगह है, वहीं पर पारसनाथ की पहाड़ी में इसे सम्मेद पर्वत कहा जाता है। यहीं पर कहा गया है निर्वाण स्थल महर्षि पार्श्वनाथ का या फिर तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ के। तो हम लोग बात करते हैं तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ के बारे में। तो जो इनका जन्म कहा जाता है तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ के जन्म के बारे में अगर बात करें तो इनके जन्म को लेकर कहा जाता है कि ये महावीर स्वामी से 250 वर्ष पूर्व इनका जन्म हुआ है। महावीर स्वामी के जन्म से 250 वर्ष पूर्व इनका जन्म हुआ था। कौन किनका? तो पार्श्वनाथ का। इनके पिता का नाम था राजा अश्वसेन, जिन जो कि इक्ष्वाकु वंश के इक्ष्वाकु वंश से संबंध रखते थे। माता थी वामा देवी, इनकी पत्नी का नाम प्रभावती, कुश स्थल की राजकुमारी इन्हें कहा, कुश स्थल की राजकुमारी थी। फिर उसके बाद जैन ग्रंथों में पार्श्वनाथ को पुरुषातीन, पुरुषात नियम कहा गया। दोस्तों jain dharm के मानने वालों को निर्ग्रंथ कहा गया। जो पार्श्वनाथ थे इन्होंने जैन धर्मियों के लिए चार महाव्रत दिए, ठीक है। इन चार महाव्रतों को हम लोग देखते हैं, सत्य, अहिंसा, अपरिग्रह, अस्तेय। सत्य यानी कि आपको कभी भी झूठ नहीं बोलना है। अहिंसा यानी कि हिंसा नहीं करनी है, किसी भी जीव जंतु को क्षति या फिर उन्हें मारना नहीं है। अपरिग्रह संपत्ति को अर्जित नहीं करना है। अस्तेय यानी कि चोरी नहीं करना है। ये जो पार्श्वनाथ थे इन्होंने 30 वर्ष की आयु में संन्यास ग्रहण कर लिया दोस्तों। उसके बाद तिरासी दिनों की तपस्या के बाद इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। तो बात हो गई पार्श्वनाथ के बारे में जो कि jain dharm के तेईसवें तीर्थंकर थे। बात करते हैं jain dharm के 24 तीर्थंकर हुए, उनमें से कुछ महत्वपूर्ण तीर्थंकर है जिनको कि आपको याद रखना ही रखना है, ठीक है, याद रखना ही रखना है। जो ऋषभ देव थे पहले तीर्थंकर थे, जिनको कि आदिनाथ भी कहा गया, अजीतनाथ है दूसरे तीर्थंकर, ठीक है। फिर आपको याद रखना है शांतिनाथ जो कि सोलहवें तीर्थंकर थे। आपको याद रखना है छठवें तीर्थंकर जो कि पद्म प्रभु है, ठीक है, पद्म प्रभु, इनको याद रखना है। ये जो नेमीनाथ यहां पर होना चाहिए अरिष्ट नेमी बाईसवें तीर्थंकर, ठीक है, बाईसवें तीर्थंकर, इनके बारे में हमने अभी बात किया, ठीक है। उसके बाद तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ, चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी, ठीक है, हम अभी इन्हीं के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। महावीर स्वामी चौबीसवें तीर्थंकर यानी कि महावीर स्वामी, इन्हें ही jain dharm का वास्तविक संस्थापक कहा गया।
इनका जन्म जो हुआ 540 ईसा पूर्व, यानी कि आज से लगभग 2600 वर्ष पहले इनका जन्म हुआ था। कहां पर? तो कुंडग्राम, जो कि वैशाली के निकट, बिहार के वैशाली के निकट एक जगह पड़ता है कुंडग्राम, वहां पर इनका जन्म हुआ था। इससे कहा जा सकता है कि ये जैन धर्मियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण तीर्थस्थल हो गया। ठीक है, इनके पिता का नाम था सिद्धार्थ। आप देखेंगे कि jain dharm और बौद्ध धर्म में बहुत ही समरूपता, सिमिलैरिटीज आपको देखने को मिलेंगी। ठीक है, jain dharm और बौद्ध धर्म में आपको बहुत ही सिमिलैरिटीज देखने को मिलेंगी। वो दोनों एक दूसरे के समकालिक थे। हम लोगों ने देखा था कि कैसे jain dharm और बौद्ध धर्म और, और अन्य संप्रदायों का उदय हुआ था उत्तर वैदिक काल के अंत अंत में 600 शताब्दी के आसपास में। ठीक है, 600 सदी ईसा पूर्व में। तो ये क्यों हुआ था, कैसे हुआ था, हमने बौद्ध धर्म में विस्तार से इसके बारे में चर्चा कर लिया है, तो आप वहां पर जाकर इसे देख सकते हैं। महावीर स्वामी के माता का नाम था त्रिशाला, जो कि लिच्छवी शासक चेटक की बहन थी। और ये जो लिच्छवी शासक है दोस्तों, ये लिच्छवी शासक कौन, कौन थे? चेटक। ये थे बिंबिसार के ससुर। बिंबिसार के ससुर। जब हम लोग बात करेंगे हरण्यक वंश, नाग शिशु वंश, शिशु नाग वंश, तो इन सब के बारे में जब वंश साम्राज्य को देखेंगे, महाजनपद के बाद मगध साम्राज्य को जब देखेंगे तो वहां देखेंगे बिंबिसार को। और ये बिंबिसार के ससुर थे लिच्छवी शासक चेटक और इनकी बहन थी त्रिशाला, जो कि माता थी महावीर की। इससे पता चलता है कि बिंबिसार और महावीर का आपस में संबंध भी था। जो महावीर स्वामी के बचपन का नाम था वर्धमान महावीर, ठीक है। इनकी पत्नी का नाम था यशोदा, जो कि कुंडिय गोत्र के राजा समरवती की कन्या थी। इनकी पुत्री का नाम था प्रियदर्शना, जिनको अनुजा भी कहा जाता था। इनके दामाद हुए जामाली, जो कि इनके प्रथम विरोधी और प्रथम शिष्य भी हुए। अच्छा, ये प्रथम विरोधी कब हुए? तो ज्ञान प्राप्ति, इनके जब ज्ञान प्राप्ति हुआ, इनको जब कैवल्य की प्राप्ति हो गई, उसके चौदहवें वर्ष में ये इनके विरोधी हुए और वो प्रथम विरोधी कहलाए। आपको इसे भी याद रखना है। इनके एक बहुत ही प्रमुख शिष्य थे मक्खली पुत्र गोसाल, जो कि आजीवक संप्रदाय के संस्थापक भी रहे हैं। आजीवक संप्रदाय बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि मक्खली पुत्र गोसाल किनके शिष्य थे? महावीर स्वामी के, और ये आजीवक संप्रदाय के संस्थापक भी रहे हैं। प्रथम शिष्य इसके कौन है? जामाली दामाद, जिसके बारे में हमने बात कर लिया था, इनके दामाद हैं। द्वितीय विरोधी इनके कौन थे? तीस गुप्त, जो कि इनके ज्ञान प्राप्ति के सोलहवें वर्ष में द्वितीय इनके विरोधी हुए। बात करते हैं महावीर स्वामी के गुरु कौन थे? तो महावीर स्वामी के आध्यात्मिक गुरु थे पार्श्वनाथ, और इनके माता पिता महावीर स्वामी के माता त्रिशाला और पिता सिद्धार्थ भी इनके पार्श्वनाथ के ही अनुयायी थे, यानी कि निर्ग्रंथ थे। बात करते हैं महावीर स्वामी के बारे में, तो महावीर स्वामी सत्य की खोज में कि सच्चाई क्या है, जीवन की सच्चाई क्या है, सत्य की खोज में अपने बड़े भाई नंदीवर्धन से, आप यहां पर देख पा रहे होंगे, नंदीवर्धन से आज्ञा लेकर 30 वर्ष की आयु में गृह त्याग कर दिए, ठीक है। 30 वर्ष की आयु में गृह त्याग कर संन्यास को धारण कर लिए, ठीक है, संन्यास को धारण कर लिए। यहां पर ये आप देख रहे होंगे, संन्यास धारण करके इन्होंने ज्ञान प्राप्ति के लिए 12 वर्षों की कड़ी तपस्या किया, यानी कि 30 वर्ष की आयु में ये गृह को त्यागे, यानी घर से निकल गए नंदीवर्धन अपने बड़े भाई से आज्ञा लेकर, ठीक है। फिर 12 वर्षों की कड़ी तपस्या किया रिजुपालिका नदी के किनारे, ठीक है, रिजुपालिका नदी के किनारे इन्होंने 12 वर्ष की कड़ी तपस्या की और 42 वर्ष की आयु में इन्हें कैवल्य की प्राप्ति, ज्ञान की प्राप्ति होती है रिजुपालिका नदी के किनारे साल वृक्ष के नीचे। आपको याद रखना है, रिजुपालिका नदी के किनारे साल वृक्ष के नीचे। ये रिजुपालिका नदी कहाँ है? तो जिम्बिक ग्राम में, जिम्बिक ग्राम में ये रिजुपालिका नदी है, आपको ये भी याद रखना है। जब इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो गई, कैवल्य की प्राप्ति हो गई, कैवल्य का मतलब, कैवल्य का मतलब होता है सर्वोच्च ज्ञान, पूर्ण ज्ञान, मतलब इसके बाद और कोई ज्ञान बचा ही नहीं। जब इनको कैवल्य की प्राप्ति हो गई तो इनको कुछ उपाधियां भी दी गई और महावीर स्वामी को कुछ अन्य नामों से भी जाना जाता है, जैसे केवलिन, जिन, निर्ग्रंथ, अरहत। बात करते हैं केवलिन यानी कि कैवल्य, सर्वोच्च ज्ञान प्राप्त करने वाले को केवलिन कहा गया। जी जिन यानी कि विजेता, जो कि इंद्रियों पर विजय, विजय हासिल कर लिया है, जितेंद्रिय, ठीक है। निर्ग्रंथ, बंधनों से रहित, किसी भी बंधन से ये अब बंधे हुए नहीं है, ठीक है। अरहत यानी कि पूज्य, तो इन नामों से इन्हें नवाजा गया, इन्हें कुछ उपाधियां दी गई। आपको पूछा जाए केवलिन, जिन, निर्ग्रंथ और अरहत किन्हें कहा गया, तो ये महावीर स्वामी को कहा गया। जो जब इन्होंने ज्ञान की प्राप्ति कर ली तो इनका प्रथम उपदेश जो दिया गया ये दिए राजगृह, यानी कि जो अभी प्रेजेंट टाइम में राजगृह है, यहां पर वितुलाचल पहाड़ी पर वराकर नदी के तट पर इन्होंने अपना प्रमुख प्रथम उपदेश दिया, ठीक है। प्रथम उपदेश आप यहां पर लिख लेंगे, प्रथम उपदेश राजगृह में, ठीक है। और जो इनकी मृत्यु हुई, जिनको निर्वाण कहा जाता है, निर्वाण मतलब मुक्ति, ठीक है। इनकी मृत्यु जो हुई वो हुई 468 बीसी में, 468 बीसी ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु हुई। और जन्म इनका कब हुआ था? 540 ईसा पूर्व में। और इनकी मृत्यु हुई सस्ती पाल के यहाँ, मल्ल गणराज्य के प्रधान का शासित क्षेत्र, ठीक है, शासित क्षेत्र। और ये कहाँ है? तो पावापुरी राजगिरी में। तो हो गया यहाँ पर दो जैन तीर्थ बहुत ही, एक हो गया कौन? सम्मेद पर्वत शिखर पारसनाथ, और एक हो गया यहाँ पर पावापुरी, जहां पर महावीर स्वामी का क्या हुआ, निर्वाण को प्राप्ति किए पावापुरी राजगिरी में। तो दो तो जैन तीर्थ स्थल हो गए बहुत ही महत्वपूर्ण। jain dharm के पांच व्रत, इनमें से चार व्रत को, चार व्रत को पार्श्वनाथ महर्षि महा स्वामी पार्श्वनाथ के दिया द्वारा दिया गया। चार व्रत को अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह, हमने इसके बारे में बात कर लिया है। जो पांचवां व्रत है ये किनके द्वारा दिया गया, ये किनके द्वारा जोड़ा गया? तो स्वामी महावीर के द्वारा। आपसे ये क्वेश्चंस पूछा जाता है एग्जामिनेशंस में, ये पूछा जाता है कि पांचवा महाव्रत किनके द्वारा जोड़ा गया था। आपको बताना है महावीर स्वामी के द्वारा पांचवा महाव्रत को जोड़ा गया। jain dharm में तीन रत्न, त्रिरत्न बोला गया। इस त्रिरत्न को तीन जौहर भी कहा गया। इसको कहा गया मोक्ष पाने का रास्ता। आप अगर इन इन बातों को, इन तीन रत्न को, इन तीन जौहर को अपनाएंगे तो आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी, मुक्ति की प्राप्ति होगी, आप जन्म और मरण के चक्र से मुक्त हो जाएंगे। ये कहा गया jain dharm में। और ये तीन रत्न कौन से हैं? सम्यक ज्ञान, सम्यक ध्यान और सम्यक आचरण। सम्यक ज्ञान, सम्यक ध्यान, सम्यक आचरण, इसे कहा गया त्रिरत्न या फिर तीन जौहर, मोक्ष पाने का आसान सा रास्ता। ठीक है, अनुव्रत किसे कहा गया? तो दोस्तों होता क्या है कि jain dharm में जो संन्यास ग्रहण कर लिए उन्हें भिक्षुक कहा गया। ठीक है, उसके बाद जो गृहस्थ जीवन व्यतीत करते हुए jain dharm का पालन करते थे वो कहा जाता था कि वो अनुव्रत धर्म का पालन कर रहे हैं। ठीक है, jain dharm में कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स आते हैं जैसे कि स्यादवाद, जिसे कि अनेकांतवाद भी कहा गया, सप्तभंगी भी इसे भी कहा गया। आपसे पूछा जाए अनेकांतवाद को स्यादवाद और सप्तभंगी भी कहा गया। एक पद्धति आती है jain dharm में, संलेखना पद्धति। आपको याद रखना है संलेखना पद्धति मतलब कि निर्जल, यानी कि अन्न जल को बिना ग्रहण किए, अन्न जल को आप अगर ग्रहण नहीं करते हैं कुछ दिनों तक तो खुद ब खुद आपकी मृत्यु हो जाएगी। और इस तरह से अगर आप अपने प्राण को त्यागते हैं तो कहा जाता है कि आपने संलेखना पद्धति के अनुसार अपने प्राण को त्यागा है। और चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य जो कि मौर्य साम्राज्य के शासक थे, चंद्रगुप्त मौर्य, इन्होंने संलेखना पद्धति से श्रवण बेलगोला में अपने प्राण को त्यागा था। ठीक है, तो आपको इसे याद रखना है। क्या jain dharm देवताओं के अस्तित्व को स्वीकार करते थे? तो हाँ, jain dharm देवताओं के अस्तित्व को तो स्वीकार करते थे, परंतु देवताओं के अस्तित्व को जिन से नीचे मानते थे। जिन मतलब जैन तीर्थंकर, ठीक है, यानी कि जितेंद्रिय, यानी कि जितेंद्रिय जिस जिनको की इंद्रियों पर विजय प्राप्त हो गया है, जैन तीर्थंकर से नीचे देवताओं के अस्तित्व को इन्होंने स्वीकारा। ठीक है, वर्ण व्यवस्था के बारे में इनका क्या कहना था? तो महावीर के अनुसार जो कि पूर्व जन्म में जो कर्म किए गए हैं उन्हीं के अनुसार लोगों को उच्च वर्ण और निम्न वर्ण में जन्म दूसरे जन्म में मिलता है। ठीक है, ये होता है बात वर्ण व्यवस्था के बारे में इनका कहना था। ठीक है, बात करते हैं कि jain dharm में और कुछ उल्लेखित ज्ञान क्या थे। तो देखिए, इनमें कुछ उल्लेखित ज्ञान थे जैसे कि मति। मति का मतलब होता है, जैसे आपको कोई बोले कि क्या तुम्हारी मति खराब हो गई है, मति का मतलब होता है कि आप अपने इंद्रियों का यूज करके, आप अपने अंग का यूज करके जो ज्ञान अर्जित कर रहे हैं। जैसे कि हम अपना जो दिमाग लगाते हैं, दिमाग लगाते हैं, अपने हाथ से लिखते हैं, मुंह से पढ़ते हैं, तो इस तरह से हम कुछ ज्ञान अर्जित कर रहे हैं। इस तरह से ज्ञान अर्जित करने को jain dharm में मति कहा गया। फिर उसके बाद था दूसरा श्रु, श्रुति, यानी कि सुनकर सुनकर ज्ञान प्राप्ति करने को कहा गया श्रुति, ठीक है, श्रुति कहा गया। आपको अगर कोई वेद को सुन, आपको वेद को, को आप कहीं जाकर सुन रहे हैं और सुन सुनकर आप वेद का ज्ञाता हो गए, तो आप कैसे उस, उन, उस ज्ञान को अर्जित किए? श्रुति के द्वारा, श्रुति ज्ञान के द्वारा। अवधि होता है तीसरा, जिसमें कि कहा गया दिव्य ज्ञान को, यानी कि देवताओं के समान जिसको ज्ञान प्राप्त है उसे अवधि ज्ञान कहा गया। मना पर्याय, आप अगर किसी अन्य व्यक्ति के मन मस्तिष्क में क्या चल रहा है, अगर आपको इसके बारे में जानकारी हो रही है तो आपको मना पर्याय के ज्ञान है। कैवल्य यानी कि पूर्ण ज्ञान, सर्वोच्च ज्ञान, आपने सारा ज्ञान प्राप्त कर लिया। jain dharm में महावीर स्वामी ने कैवल्य को प्राप्त कर लिया था, जिन्हें कैवलीन, जिन, निर्ग्रंथ, अरहत कहा गया। jain dharm के कुछ अनुयायी शासक रहे हैं दोस्तों, जैसे कि लिच्छवी नरेश चेटक, जिनकी की बहन थी त्रिशाला, जो कि महावीर स्वामी के कौन थे? महावीर स्वामी की माता थी। चंद्रगुप्त मौर्य भी jain dharm के अनुयायी रहे हैं। अमोघ वर्ष राष्ट्रकूट वंश के खारवेल, जो कि उड़ीसा यानी कि कलिंग नरेश थे। चंद्र प्रद्योत अवंती नरेश मध्य प्रदेश वाले रीजन के। दधिवाहन चंपा नरेश, जो अभी भागलपुर के रीजन की, इनकी पुत्री जो है, इनकी दधिवाहन की पुत्री जो है चंदना, इनकी प्रथम भिक्षुणी बनी है। हम इसके बारे में आगे बात करेंगे, ठीक है। तो jain dharm के जो हम लोगों ने देखा कि jain dharm के बारे में अभी तक देखा कि क्या-क्या बातें हुई, अब देख रहे हैं कि jain dharm के प्रसार, प्रचार प्रसार के लिए महावीर स्वामी के द्वारा क्या-क्या किया गया। देखिए दोस्तों, जो महावीर ने, महावीर स्वामी ने अनुयायियों का एक संघ बनाया jain dharm के प्रज-, jain dharm के उपदेशों, jain dharm में जो कहे गए बात हैं, जो त्रिरत्न में कहे गए व्रत हैं पालन करने के लिए, इन सब उपदेशों के प्रचार प्रसार के लिए पावापुरी में एक संघ की स्थापना किया jain dharm महावीर स्वामी ने। और उस संघ में स्त्री और पुरुष दोनों को कहा गया कि आप इसमें भाग ले सकते हैं, ठीक है। ये आपको याद रखना है कि jain dharm के जो जैन संघ बनाया गया, जो कि पावापुरी में महावीर स्वामी के द्वारा बनाया गया था, उसमें स्त्री और पुरुष दोनों भाग ले सकते थे। जो इनके अनुयायी की संख्या थे, उनकी अन-, उनके अनुयायी की संख्या था, अ, चौदह हजार, ठीक है, उस समय। और jain dharm में अगर प्रसार की बात करें तो इनको जब ज्ञान की प्राप्ति हुई थी तो इन्होंने अपना प्रथम उपदेश कहा दिया था राजगृह में। हमने इसके बारे में पहले ही बात कर लिया है। इनके जमाली जो थे इनके दामाद थे और ये इनके प्रथम शिष्य थे और इनके प्रथम विरोधी भी थे, हमने इसके बारे में भी बात किया है। चंदना जो कि दधिवाहन, ठीक है, चंदना जो कि दधिवाहन चंपा नरेश, दधिवाहन चंपा नरेश थे और इनकी पुत्री थी और ये इनकी प्रथम भिक्षुणी बनी। jain dharm के प्रचार के प्रसार के बारे में हम लोग देख रहे हैं। बात करते हैं कि jain dharm के जो, अ, महावीर स्वामी के जो प्रधान शिष्य थे, कुछ मुख्य शिष्य थे, उनकी संख्या थी ग्यारह। क्या थी? ग्यारह, इलेवन। और इनको कहा गया गंधर, ठीक है, इनको कहा गया गंधर। जैन, देखिए दोस्तों, बात होती है कि क्या jain dharm ब्राह्मणों से बिल्कुल कट रहे थे, तो ऐसा नहीं था। jain dharm ब्राह्मणों से बिल्कुल नहीं कट रहे थे, लेकिन jain dharm का विस्तार, jain dharm ज्यादा कहां पर फैले, जहां पर ब्राह्मण धर्म कमजोर थे। तो ब्राह्मण धर्म पश्चिम भारत और दक्षिण भारत में कमजोर थे, तो jain dharm दक्षिण के क्षेत्र में और पश्चिम वाले क्षेत्र में, यानी कि गुजरात और इधर कर्नाटक वाले क्षेत्र में ये ज्यादा फैले, ठीक है। तो फैलाव इनका कहां पर हुआ, jain dharm दक्षिण और पश्चिम में फैले। फिर उसके बाद पाटलिपुत्र में एक परिषद का आयोजन किया गया, ठीक है। पाटलिपुत्र जो कि अभी पटना है, ठीक है, पाटलिपुत्र में एक परिषद का आयोजन किया गया जिसमें कि jain dharm के मुख्य उपदेशों को कलेक्ट किया गया। कर्नाटक में jain dharm का प्रचार प्रसार किनके द्वारा किया गया, तो कर्नाटक में jain dharm का प्रचार प्रसार किनके द्वारा, चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा किया गया, जिन्होंने संलेखना पद्धति से अपने प्राण को त्यागा था। हमने इसके बारे में भी चर्चा किया है। और कर्नाटक में सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा जैन मठ, ठीक है, कर्नाटक में सबसे ज्यादा जैन मठ पांचवी सदी में बने और कर्नाटक में जो जैन मठ थे उन्हें कहा गया वसदी, ठीक है, आपको इसे भी याद रखना है, वसदी। jain dharm में महावीर स्वामी के कुछ मुख्य शिष्य थे, उनके नाम को आपको याद रखना है, आनंद, सुरदेव, कामदेव, कुंडकोलिया आदि कुछ प्रमुख शिष्य थे। जब महावीर स्वामी की मृत्यु हो गई, जब उन्होंने निर्वाण को प्राप्त कर लिया चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में, तो सुधावर्म, सुधामर, सुधर्मन, ठीक है, सुधर्मन jain dharm, जैन संघ के अध्यक्ष बने। तो इसे भी आपको याद रखना है, यानी कि जैन महावीर स्वामी की मृत्यु के बाद जैन संघ जो कि महावीर स्वामी के द्वारा बनाया गया था, उनका अध्यक्ष कौन बना, तो सुधर्मन बना, ठीक है। फिर उसके बाद कलिंग नरेश खारवेल के द्वारा उड़ीसा में jain dharm को संरक्षक मिला था, संरक्षण मिला था। हम बात कर लिए jain dharm के प्रचार प्रसार के बारे में। अब देखिए दोस्तों कि jain dharm का विभाजन भी हुआ था, ठीक है। jain dharm का विभाजन कैसे हुआ, तो बात होती है आज से 300 ईसा पूर्व की, 300 ईसा पूर्व के समय की। उस समय मगध वाले रीजन में, ठीक है, मगध वाले रीजन में भीषण अकाल पड़ा, ठीक है, ये आप देख रहे होंगे भीषण अकाल पड़ा। अब जब भीषण अकाल पड़ा तो मगध वाले रीजन से जो यहां से जो jain dharm के लोग थे वो कहाँ गए, वहां वो वहां से बहुत सारे jain dharm के लोग चले गए दक्षिण की ओर, कर्नाटक श्रवण बेलगोला की ओर चले गए। और वो किसके नेतृत्व में गए, जो दक्षिण की ओर गए वो गए भद्रबाहु के नेतृत्व में। किसके, किनके नेतृत्व में, भद्रबाहु के नेतृत्व में चले गए। और कुछ लोग, कुछ jain dharm के लोग यहीं रह गए, यानी कि मगध में ही रह गए, और वो रहे स्थूलभद्र के नेतृत्व में। अब जब ये यहाँ रह गए और जैन दक्षिण में चले गए स्थूलभद्र भद्रबाहु के नेतृत्व में। अब जब 12 साल का जब भीषण अकाल पड़ा, उसके बाद क्या हुआ कि जीवन जीवन यापन लोगों का सामान्य होने लगा, जनजीवन सामान्य होने लगा, तो वहां से लोग क्या हुए, दक्षिण से लोग जो गए थे वो वहां से लौट कर आए 12 साल बाद, ठीक है, मगध वाले रीजन में। तो उन्होंने देखा कि यहाँ के लोग जो है jain dharm के जो उपदेश हैं, जो jain dharm में कहे गए बात हैं, उनके अनुसार नहीं चल रहे हैं, तो उनके बीच मतभेद हो गया, ठीक है। अब इस मतभेद के कारण, इस मतभेद का ये इस मतभेद को खत्म करने के लिए एक परिषद का आयोजन किया गया। कहां पर? पाटलिपुत्रा में, ठीक है। ये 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 आयोजन परिषद का किसके किनके बीच किया गया? तो दक्षिण से आए हुए जैनियों और मगध में जो जैन थे उनके बीच में ये परिषद का आयोजन किया गया। इस इस ये जो आयोजन किया गया, इस परिषद के बाद jain dharm दो शाखाओं में बैठ गया, दक्षिणी जैन और मगध के जैन। दक्षिणी जैन को कहा गया दिगंबर, यानी कि नग्न रहने वाला, दिगंबर यानी कि नग्न रहने वाला, वस्त्र को त्याग देने वाला, ठीक है। उसके बाद मगध के जैन जिसे श्वेतांबर कहलाए, ठीक है। श्वेतांबर का मतलब होता है, आप यहां पर देख पा रहे होंगे, श्वेत वस्त्र धारण करने वाले श्वेतांबर कहलाए और दिगंबर कहलाए दक्षिणी जैन, और ये कहलाए मतलब वस्त्र धारण नहीं करने वाले, नग्न अवस्था में रहने वाले जैनी, ठीक है। ये हो गया बात हम लोगों का jain dharm के विभाजन के बारे में। कुछ प्रमुख जैन संगीतियां हैं, इसके बारे में भी हम लोग चर्चा कर लेते हैं। हम लोग अभी देखें कि 300 ईसा पूर्व के आसपास वो क्या हुआ था कि, कि भीषण अकाल पड़ा था, उसके बाद jain dharm दो शाखाओं में बट गया। तो जब पाटलिपुत्रा में जो आयोजन हुआ था परिषद का, वो था प्रथम जैन संगीति, उसे कहा गया प्रथम जैन संगीति। और इस प्रथम जैन संगीति का जो अध्यक्षता किया वो किसने किया? तो स्थूलभद्र ने, जो कि मगध में मगध में मगध के जैनियों का जो नेतृत्व करता थे, जो नेता थे स्थूलभद्र, वो यहाँ इनके अध्यक्ष रहे, ठीक है। और उस समय उस समय पाटलिपुत्रा में शासक कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य थे। इस संगीति का परिणाम क्या हुआ? तो इस संगीति का परिणाम यह हुआ कि jain dharm दो भागों में, दो शाखाओं में बट गए, श्वेतांबर और दिगंबर, जिनके बारे में हम लोगों ने देख लिया, ठीक है। उसके बाद इसी संगीति में हुआ क्या कि jain dharm की जो शिक्षाएं थी, जो उपदेश थे, इनको 12 अंगों में संकलित किया गया, ठीक है। इन्हें आगम कहा गया था, ठीक है। हम 12 ये साहित्य के बारे में जब देखेंगे, जैन साहित्य के बारे में, तो वहां चर्चा करेंगे। द्वितीय जैन संगीति 512 ईस्वी में हुआ, आपको इसे भी याद रखना है। 512 ईस्वी में द्वितीय जैन संगीति हुआ। इसके अध्यक्ष कौन थे? देवाधि धर्मिनी या क्षमा श्रमण इसी को कहा गया। स्थान क्या था? बल्लभी, गुजरात। और इसका परिणाम, इस संगीति का परिणाम यह हुआ कि जैन ग्रंथ, जितने भी जैन ग्रंथ थे, उनको अंतिम रूप दिया गया इसी दूसरी जैन संगीति में। तो आपको दो जैन संगीतियों को याद रखना है। हम लोग चलते हैं आगे, देखते हैं कि जैन साहित्य कौन-कौन से इंपॉर्टेंट जैन साहित्य है, ठीक है। ये जैन साहित्य जो है इसे कहा गया आगम, ठीक है। जैन साहित्य को आगम कहा गया। इस आगम में 12 अंग थे जो कि प्रथम जैन संगीति में संकलित किया गया था। इसमें 12 उपांग, 10 प्रकीर्ण, 6 छेद सूत्र, 4 मूल सूत्र थे आगम में, ठीक है। ये जो ग्रंथ थे jain dharm के, इसे अर्धमागधी भाषा में लिखा गया था। दोस्तों, हम लोगों ने देखा था कि जितने भी ब्राह्मण ग्रंथ थे, वेद थे, ब्राह्मण ग्रंथ, उपनिषद, ये संस्कृत में लिखे गए थे। लेकिन जो jain dharm के ग्रंथ थे, जो बौद्ध ग्रंथ थे, बौद्ध साहित्य थे, ये अर्धमागधी प्राकृत भाषा या फिर अपभ्रंश भाषा में लिखे गए। तो ये क्यों लिखे गए? तो जो ये जो jain dharm या फिर बौद्ध धर्म थे, ये ब्राह्मण धर्म से अलग थे और ये लोगों की जो बोलचाल की भाषा थी उस भाषा में ही अपने ग्रंथ को लिखे। तो इन ग्रंथों को लिखा गया अर्धमागधी में। लेकिन बात आती है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रंथ के बारे में, कल्प सूत्र। ठीक है, आपको इसे याद रखना ही रखना है। कल्प सूत्र जो कि भद्रबाहु के द्वारा लिखा गया है, जो कि भद्रबाहु के द्वारा लिखा गया है और ये संस्कृत में लिखा गया है, ये संस्कृत में लिखा गया है, इसीलिए आपको इसे याद रखना है। हमने बोला कि जैन ग्रंथ लिखे गए अर्धमागधी में, लेकिन कल्प सूत्र जो कि भद्रबाहु के द्वारा लिखा गया इसे संस्कृत में लिखा गया। बात करते हैं प्रभाचंद्र। ठीक है, प्रभाचंद्र ने एक प्रभाचंद्र नाम का एक जैन, जैन निर्ग्रंथ थे, उन्होंने लिखा, एक jain dharm के जैन, जैन धर्मी थे, उन्होंने लिखा प्रमेय कला मार्तंड। ठीक है, आपको याद रखना है प्रमेय कला मार्तंड किसके द्वारा लिखा गया है? तो प्रभाचंद्र के द्वारा लिखा गया है, प्रभाचंद्र के द्वारा लिखा गया है प्रमेय कला मार्तंड। भगवती सूत्र बहुत ही इंपॉर्टेंट, यहां पर देखिए भगवती सूत्र बहुत ही इंपॉर्टेंट जैन साहित्य, इसमें भगवान महावीर के लाइफ स्टोरी के बारे में लिखा गया है, मतलब इसमें कैसे उनका जन्म हुआ, जीवन के प्रकार, जीवन इनका किस तरह से बीता, उन पर इस, इस बुक में प्रकाश डाला गया है। और 16 महाजनपदों का उल्लेख देखने को इसी भगवती सूत्र में मिलता है। हम लोग अगले चैप्टर में महाजनपदों के बारे में देखेंगे तो वहां देखेंगे महाजनपदों को, और इस महाजनपदों का जो उल्लेख देखने को मिला है इस जैन साहित्य के भगवती सूत्र में देखने को मिला है। बात करते हैं आचारांग सूत्र की, तो आचारांग सूत्र में जैन भिक्षुओं के आचार व्यवहार, इनके नियमों का उल्लेख आचारांग सूत्र में मिलता है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जैन साहित्य है, इन सारे जैन साहित्यों को आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। परिशिष्ट प्रवन, इस परिशिष्ट प्रवन को किसने लिखा है? हेमचंद्र ने, हेमचंद्र ने। और ये क्यों इंपॉर्टेंट है? तो जब बात किए कि 300 ईसा पूर्व में मगध में भीषण अकाल पड़ा था, उसके बाद jain dharm दो भागों में बट गया। किसमें? jain dharm दो भागों में, श्वेतांबर और दिगंबर में बट गया। उसका चर्चा इसी परिशिष्ट वर्णन में देखने को मिला है, इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। हम लोग आगे बात करते हैं कि jain dharm का कुछ योगदान समाज में और इसके कुछ महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में। तो jain dharm में जो था ये वर्ण व्यवस्था, जो उत्तर वैदिक काल में हमने देखा था वर्ण व्यवस्था को, कि वर्ण व्यवस्था वहां पर जन्म पर आधारित ना होकर, सॉरी, कर्म पर आधारित ना होकर जन्म पर आधारित हो गई थी, जो कि बहुत ही बुरी बात था। उसमें क्या हुआ था कि जो उच्च वर्ण के लोग थे उसको बहुत ही पवित्र माना जाता था, निम्न वर्ण के लोगों को बहुत ही हेय दृष्टि से देखा जाता था, उनको इज्जत नहीं दिया जाता था, उनके बीच मतभेद होने लगा था, जिसके कारण से इन संप्रदायों का उदय हुआ था। हमने इसके बारे में विस्तार से बौद्ध धर्म वाले क्लास में चर्चा किया है, आप वहां पर जाकर इसको देख सकते हैं। तो वैदिक कर्मकांड और जो वर्ण व्यवस्था की बुराइयों को jain dharm में रोकने का बहुत ही ज्यादा प्रयास किया गया।
फिर उसके बाद जो जैन jain dharm के लोग थे, जो जैनी, जैनियों, जैन थे, उन्होंने अपने उपदेश जो दिए दोस्तों, ये प्राकृत भाषा में दिए, ये संस्कृत में नहीं दिए। जो ब्राह्मणों की भाषा थी वो संस्कृत में नहीं दिए, ये लोगों की, उस समय जो लोगों की बोलचाल की भाषा थी प्राकृत भाषा, ठीक है, प्राकृत भाषा में इन्होंने अपने उपदेश दिए। जैनियों ने अपभ्रंश भाषा, ठीक है, अपभ्रंश भाषा आपको याद रखना है, अपभ्रंश भाषा में पहली बार किसी ने अगर ग्रंथ लिखा है तो वो जैनियों ने लिखा है, ठीक है, जैनियों ने लिखा है और इसके व्याकरण को भी जैनियों के द्वारा लिखा गया है। बात करते हैं मूर्ति पूजक ये थे या नहीं, तो दोस्तों जैसे बौद्ध धर्म के लोग मूर्ति पूजक नहीं थे, लेकिन बाद में जब हीनयान और महायान में वो लोग बट गए तो एक शाखा वाले लोग मूर्ति को पूजते थे, फिर ठीक है, तो यहां भी लोग, ये लोग जो थे jain dharm के लोग मूर्ति पूजक नहीं थे, लेकिन बाद में ये लोग भी मूर्ति पूजा करने लगे। महावीर और अन्य जैन तीर्थंकर जो थे इनके मूर्तियों को पूजने लगे। jain dharm में अहिंसा को बहुत ही महत्व दिया गया दोस्तों, बहुत ही प्रायोरिटी दिया गया अहिंसा को। इसका मतलब है कि जीव जंतुओं को मारना वर्जित था, तो jain dharm में युद्ध और कृषि दोनों वर्जित था। ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है कि jain dharm में युद्ध और कृषि दोनों वर्जित थे, क्योंकि दोनों में जीवों के प्रति हिंसा होती है। अब jain dharm ये में ये वर्जित था। बात करते हैं कि jain dharm संसार की वास्तविकता को स्वीकारता था, ठीक है, इस संसार की वास्तविकता को, इस संसार की रियलिटी को स्वीकारता था, लेकिन इस संसार को बनाने वाले ईश्वर हैं ऐसा वो लोग नहीं मानते थे, ठीक है, आपको इसे याद रखना है। jain dharm पुनर्जन्म और पुनर्जन्म पर विश्वास रखते थे और ये लोग कर्मवाद पर भी विश्वास रखते थे। आपको बात याद रखना है गोमतेश्वर की मूर्ति, ठीक है, इसे पूछा जाता है एग्जाम में कि गोमतेश्वर की मूर्ति कहाँ है, तो श्रवण बेलगोला में विशाल गोमतेश्वर की मूर्ति अवस्थित है, ठीक है, श्रवण बेलगोला में विशाल गोमतेश्वर की मूर्ति अवस्थित है, जो कि गंग वंश के मंत्री चामुंड राय द्वारा बनाया गया था, बनवाया गया था 10वीं सदी में। आपको इसे याद रखना है, 10वीं सदी में इसे गंग वंश के मंत्री चामुंड द्वारा गोमतेश्वर की मूर्ति बनाई गई थी, ठीक है। और खजुराहो में जो जैन मंदिर है इसे चंदेल शासकों के द्वारा बनाया गया। अहिंसा jain dharm का आधारभूत बिंदु है, हमने देख लिया था। हम लोग देख रहे हैं कि जो ये छठवें जैन तीर्थंकर थे पद्म प्रभु, छठवें जैन तीर्थंकर थे पद्म प्रभु। हमने बताया था कि कुछ जैन तीर्थंकर इंपॉर्टेंट है, आपको उनके नाम याद रखने हैं, तो आपको याद रखना है छठवें जैन तीर्थंकर के बारे में पद्म प्रभु। तो ये संबंधित हैं प्रभासगिरी, ठीक है, प्रभासगिरी नाम का एक जगह है यूपी में, ठीक है, यूपी के कौशाम्बी में प्रभासगिरी, तो ये पद्म प्रभु वहां से संबंधित है और ये जैनियों का बहुत ही इंपॉर्टेंट तीर्थ स्थल है, तो इसे भी आपको याद रखना है। चलिए हम देखते हैं।
कि प्रमुख जैन तीर्थंकर और उनके प्रतीक चिन्ह, ठीक है। तो ऐसा माना गया है, ऐसा सुनने, ऐसा मतलब एविडेंस है कि जब महावीर जी का, महावीर स्वामी का जन्म होने वाला था, ठीक है, उनकी माता त्रिशाला को सिंह के सपने आते थे, उनके सपने में सिंह या शेर आते थे। तो कहा जाता है कि जो महावीर है, महावीर जी का प्रतीक चिन्ह के रूप में शेर को देखा जाता है, ठीक है। पार्श्वनाथ को फिर उसके बाद देखते हैं कि ये जो ऋषभ देव थे, जो पहले प्रथम तीर्थंकर थे, जिन्हें आदिनाथ भी कहा जाता था, इनका चिन्ह कौन था, इनका चिन्ह क्या था? तो सांड या वृषभ, आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद अजीतनाथ जो कि दूसरे ऋषभ, जो कि ये दूसरे तीर्थंकर थे, आपको याद रखना है, इसका इनका था प्रतीक चिन्ह हाथी। जो कि सोलहवें तीर्थंकर थे शांतिनाथ, इनका प्रतीक कौन क्या था? तो मृग। शांतिनाथ के प्रतीक के चिन्ह के रूप में किसे जाना जाता है? मृग। उसके बाद पार्श्वनाथ, जिसके, जिनके बारे में हम लोगों ने विस्तार से चर्चा किया अपने वीडियो में आज के, पार्श्वनाथ जो कि तेईसवें तीर्थंकर थे और इनके प्रतीक चिन्ह के रूप में सांप को देखा जाता है, ठीक है। और बाईसवें तीर्थंकर कौन थे? अरिष्टनेमी, जो कि वासुदेव श्री कृष्ण के चचेरे भाई के रूप में इन्हें देखा गया है, ठीक है। वासुदेव श्री कृष्ण के चचेरे भाई थे और ऋग्वेद में इस अरिष्टनेमी का उल्लेख देखने को मिला है। हम लोगों ने देख लिया jain dharm से रिलेटेड सारे फैक्ट के बारे में, ठीक है। फिर उसके बाद देखते हैं कि jain dharm का पतन स्टार्ट हो गया था। महावीर स्वामी महावीर का जब निर्वाण हो गया, मृत्यु को प्राप्त कर लिए, तो उसके बाद jain dharm का पतन स्टार्ट हो गया। ऐसा क्यों हुआ, इसके क्या प्रमुख कारण रहे, तो हम लोग इस प्रमुख कारणों पर चर्चा कर लेते हैं। कुछ प्रमुख कारणों पर चर्चा कर लेते हैं कि इसके पतन के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। दोस्तों, हम लोगों ने देखा कि jain dharm में अहिंसा को बहुत ही प्रायोरिटी दिया गया। इसमें युद्ध और कृषि दोनों वर्जित था, इसमें युद्ध और कृषि दोनों वर्जित था, ठीक है। युद्ध तो मानकर चलते हैं कि वर्जित था, कोई बात नहीं, लेकिन अगर आप कृषि वर्जित कर देंगे तो लोग खाएंगे क्या, फसल नहीं उगाएंगे तो लोग खाएंगे क्या? जो गांव में रहते हैं, जो ग्रामीण कृषक हैं, जो किसान हैं, वो कृषि नहीं करेंगे तो खाएंगे क्या? अब जब कृषि को जो वर्जित किया गया तो जो जनसाधारण के लोग थे, इनके लिए जीवन यापन करना बहुत ही दुष्कर था ये इस कृषि के बिना। तो क्या हुआ, इस कृषि प्रधान भारतीय जनता जो थी उस समय, ठीक है, तो ये jain dharm के प्रति क्या हुआ, कटने लगा, jain dharm से कटने लगा। और जो केवल उस समय नगर में रहने वाले लोग जो थे, जो कि व्यापारी समूह के लोग थे, जिसे कृषि से कोई मतलब नहीं था, वही लोग केवल jain dharm से संबंध रखने लगे, आकर्षित वही लोग होने लगे। तो इससे पता चलता है कि jain dharm के अनुयायियों की संख्या धीरे-धीरे घटने लगी इस अहिंसा के कारण, जो कि बोला गया कि कृषि भी वर्जित है। दूसरा यहां पर यह कहा गया कि अहिंसा तो था ही था, लेकिन इसमें कठोर, बहुत ही कड़े-कड़े नियम थे। कठोर तपस्या पर इसमें जोर दिया गया था। आपको गृह त्याग करना है, वस्त्र त्याग करना है, अपरिग्रहण यानी कि धन, धन संपत्ति आप अर्जित नहीं कर सकते हैं, सर, संग्रहित नहीं कर सकते हैं। तो इन सब बातों को जो जनसाधारण, जो सामान्य लोग हैं, इन सबको मानने से इनकार करने लगे और उनके बिना इनका काम भी नहीं चलने लगा। तो धीरे धीरे लोग, इनके बिना लोगों का जीवन भी संभव नहीं था, तो धीरे धीरे लोग इन jain dharm से इनकी रुचि घटने लगी। तो हम लोगों ने देखा कि jain dharm के से किस तरह से लोगों की रुचि किन किन कारणों से घटने लगी। बात करते हैं कि किसी भी धर्म के अगर फलीभूत होना है, उसके विस्तार के लिए क्या होना पड़ेगा कि उस समय जो राजा महाराजा होते थे उनका संरक्षण प्राप्त होना बहुत जरूरी है। तो jain dharm का जो राजा महाराजाओं का संरक्षण था, जब महावीर स्वामी थे उस समय तो इन्हें प्राप्त था, लेकिन धीरे धीरे राजाओं का संरक्षण इसे इससे घटने लगा और जिससे कि इनके अनुयायियों की संख्या घटने लगी। और उसके बाद बात आता है किसी भी धर्म को के बढ़ने के लिए, फलीभूत होने के लिए, इसके लिए एक बहुत ही अच्छे प्रचारक की आवश्यकता होती है। अगर आपको अच्छे प्रचारक नहीं मिलेंगे तो उसके धर्म को फलीभूत नहीं हो पाएगा। तो ऐसा देखा गया कि jain dharm में अच्छे प्रचारकों का अभाव देखा गया, जिसके कारण ये सब कुछ कारण रहे जिससे कि jain dharm का धीरे-धीरे पतन स्टार्ट हो गया दोस्तों महावीर स्वामी के निर्वाण के बाद। तो हम लोगों ने देखा आज jain dharm से रिलेटेड सारे तथ्य को। आप अगर इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आपको इस सेक्शन से कोई भी प्रश्न नहीं छूटेगा। इवन पीसीएस तक के क्वेश्चंस आप हल कर पाएंगे। आपके लिए हम लोग एमसीक्यू भी लेकर आएंगे, तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहे। अगर आपको हमारा वीडियो दोस्तों अच्छा लगा तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद अगर आप इस वीडियो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके आप बेल आइकन को जरूर दबा दें, जिससे हमारे वीडियोज के नोटिफिकेशन के अपडेट आपको सबसे पहले मिले। Thank you दोस्तों, हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में महाजनपद के साथ। तो तब तक के लिए अलविदा, स्वस्थ रहें और सेफ रहें। चलिए।